अज़कुम टूक्लास ओपन यॉर लेंविज कोपिस रामार संदायन में निशन देटें जे आज हम करेंगे प्रोनाउन एसा वर्ड जो नाउन की जगा यूज हो जाए वो प्रोनाउन किराता है like Sarah is a good girl, Sarah does not her homework everyday, Sarah is a good girl Sarah is a good girl हमने लिख लिख लिया, ठीक है अब next में जैसे उपर लिखा हो था, Sarah does not her homework everyday, उसके जगा हम she भी लिख सकते हैं यानिके pronoun use कर सकते हैं, pronoun कौन कौन से होते हैं, I, we, me, us, mine, you, he, she, it, they, them, him, her, our, etc, यह होते हैं तो इसके जगा हम use कर सकते हैं, Sarah is a good girl, आके हम Sarah की जगा लिख सकते हैं, she does her homework everyday, यानिके Sarah नहीं मतलब नाम नहीं लिख सकते हैं, noun है, नाम सारा, तो हम सारा की जगा जो है ना, pronoun भी यूस कर सकते हैं, इसके लाब हम करेंगे adjective, an adjective is a describing word that tells more about of a noun, for example, बिसमा is a beautiful dress, बिसमा वारा, beautiful dress, जमीन, has a new football, इसमें जो हैं, in this sentence, beautiful, little, new, intelligent, adjective, किसी की खुबी को खामी को बियान करना जो होता है, noun में से, ठीक है, वो कहलाता है, adjective, जैसे कि आपके सामने एक्जेंपल है, बिसमा वारा, dash, dress, beautiful dress, ठीक है, बिसमा वारा, beautiful dress, अब ये आपके पास एक noun आगया, noun का sentence आगया, ठीक है, इसमें से क्या बियान किया गया, उसकी खुबी अखामी, beautiful dress, कि उसमें अच्छा, जो पहना है, जमीन, has a dash, football, new football, ठीक है, this is a little boy, इसमें से क्या है, little, he is an intelligent, इसमें से क्या है, intelligent, जो है, इसमें से क्या है, intelligent, जो है, इसका adjective है, किज, आप लोगों ने अपनी language की कॉपस पर pronoun और adjective लिखना है, लेकिन ये बीच में जैसे ये होता है, Sarah is a good girl जैसे pronoun में था, और इसमें तब इसमें ये नहीं लिखना, आपने definition लिखनी है, और उसके बार direct उसकी जो example है, वो लिख देनी है, okay kids, take care, love,